आज तुझसे जो कहना है कहने दे, आज तुझसे जो कहना है कहने दे, तेरा दिल मेरे पास रहने दे, तेरा दिल मेरे पास रहने दे। आज तुझसे जो कहना है कहने दे, आज तुझसे जो कहना है कहने दे, मेरा दिल मेरे पास रहने दे। मेरी आँखें तेरा चेहरा, चेहरे पे दिल ठहरा, मेरी धड़कन पे हरदम तेरी यादों का पहरा, बेताबी तर पाए दिल मेरा घबराए, तेरी बातों का जादू मुझ पे ना चल पाए। ये दर्द मोहब्बत सहने दे, ये दर्द मोहब्बत सहने दे, तेरा दिल मेरे पास रहने दे, तेरा दिल मेरे पास रहने दे। आज तुझसे जो कहना है कहने दे, आज तुझसे जो कहना है कहने दे, मेरा दिल मेरे पास रहने दे, मेरा दिल मेरे पास रहने दे। Hello friends, this is Vijay Raj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP। तो आइए CDP के तहत एक देखते हैं छोटा सा chapter, out of the box चिंतन, out of the box thinking क्या है। देखिए नाम से ही लग रहा है ये है आपका एक बॉक्स नहीं, और इस बॉक्स के आउट ऑफ की बात कर रहा है। आउट ऑफ का मतलब क्या होता है, इससे बाहर की बात कर रहा है। मान लीजिए किसी की दुनिया इसी बक्से की तरह क्या हो गया है, सीमित हो गया है। मतलब अगर उस आपने उसे पूछा क्या आप भारत में है, तो आप ही बताए वह क्या बोलेगा, बोलेगा हाँ या नहीं। बोलिए ये आप बक्से के अंदर बंद है कि नहीं। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत के प्रधानमंत्री कौन है, तो आप एक बक्से में से कोई आंसर निकालिएगा, बोल दीजिएगा कि नरेंद्र मोदी। यानी यह जो है एक रटन प्रणाली पर आधारित होगा, बक्से के अंदर की बात कर रहा है, लेकिन आउट ऑफ द बॉक्स यानी इस बक्से से बाहर निकलना है। बाहर माने क्या, आपसे पूछा जाए तुम क्यों हमेशा मुझ पर शक करते हो? अब बताइए, तो आपका क्या जवाब एक ही होगा? अब इसके लिए तो बहुत सारे जवाब होगा, नहीं? तो सारे जो जवाब होगा, यानी आपके पास समस्या भी कितनी है, समस्या एक है, और आपके पास देखिए इसका हल कितने हैं, बहुत सारे हैं। यानी जब आपकी सोच एक निश्चित दायरे से हटकर चारों तरफ चौतरफा सोचने लगे और वह किसी निश्चित आंसर पर निर्भर न रहकर वह उसके अनेक पक्षों पर सोचे, तो उसे ही कहा जाता out of box, out of the box thinking, चिंतन। यानी समस्या, प्रॉब्लम आपके पास एक है, लेकिन उसका जो सॉल्यूशन है वह क्या होगा, बहुत सारे होंगे। तो वैसे थिंकिंग को हम लोग क्या कहते हैं, आउट ऑफ द बॉक्स. और इसी को हम कहते हैं अपसारी चिंतन। क्या कहते हैं इसको? अपसारी चिंतन के नाम से जाना जाता है, जिसे आप इंग्लिश में बोलते हैं डाइवर्जेंट। क्या बोलते हैं? डाइवर्जेंट थिंकिंग भी आप इसे बोलते हैं। तो ये जो है out of the box thinking बच्चे को किस प्रकार के ज्ञान को या अधिगम को बढ़ाता है, तो यह बच्चे के सृजनात्मकता को बढ़ाता है। यानी बच्चे को कैसा बनाता है, सृजनशील बनाता है। नहीं, यानी बच्चे को किसी निश्चित दायरे में न रखकर वह पूरे दुनिया के बारे में सोचने पर मजबूर करता है। और इसमें फायदा होता है कि बच्चे हमेशा एक्टिव रहते हैं, हमेशा क्रियाशील रहते हैं, और बच्चे जो होते हैं इसमें हमेशा नए विचारों को उपजाने का, प्रोडक्ट करने का, उत्पादन करने का काम करते हैं। और यह बच्चा आगे चलकर काफी विकास भी कर सकता है जब बच्चे को आउट ऑफ द बॉक्स चिंतन का ज्ञान हो जाता है। और यह तभी हो सकता है जब बच्चे को वाद विवाद, बच्चे को कोई पॉइंट देकर उस पर खुली विचार देने के लिए आप उसको प्रोत्साहन देंगे या बढ़ावा देंगे। तो एक छोटा सा चैप्टर था out of the box thinking, जिसे हम अपसारी चिंतन, डाइवर्जेंट थिंकिंग या सृजनात्मकता या सृजनशील को भी ये बढ़ावा देने का काम करता है। तो ध्यान रखिएगा, आप बच्चे को कैसा शिक्षा देंगे, सृजनात्मकता से परिपूर्ण शिक्षा देंगे, बच्चे के मान्यता देंगे, बच्चे के विचारों को निकालने का प्रयास करेंगे और बच्चे को इस प्रकार से आप योजना बनाकर पढ़ाएंगे ताकि बच्चा ज़्यादा एक्टिव हो, जिससे बच्चे जो होंगे ज़्यादा सृजनशील कर पाएंगे, नए ज्ञान को उत्पाद कर सकेंगे। तो रटन प्रणाली को हटाकर और out of the box thinking पर ध्यान देना चाहिए।
Thanks for watching, keep watching. जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ।